नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। दोस्तों आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझसे जुड़े तो मेरे द्वारा बनाई गए जितने भी फ्री Special Classes हैं उन सब की नोटिफिकेशन आपको वक्त के साथ मिलती रहेंगी। तो दोस्तों भारत ने अफगानिस्तान को तालिबान से लड़ने के लिए कुछ अटैक हेलीकॉप्टर्स गिफ्ट किए थे। तो अब जैसे जैसे तालिबान का कंट्रोल अफगानिस्तान पर बढ़ता जा रहा है, वैसे ही वैसे आप देख सकते हैं ये फोटो उतर के ये एक्चुअली वीडियो आई है सामने, जिसका ये स्क्रीनशॉट है जो आपको इस वक्त दिख रहा है। इस वीडियो में दो तालिबानी बाइक पर आ रहे हैं और हेलीकॉप्टर का चक्कर लगा रहे हैं। तो ये हेलीकॉप्टर वही है जिसको इंडिया ने अफगानिस्तान को गिफ्ट किया था, किस लिए? तालिबान से लड़ने के लिए। और अब क्या हुआ है, इन्हीं तालिबानियों के हाथ में ये हेलीकॉप्टर आ चुकी है। तो आइए आज इसी न्यूज़ के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो इससे पहले आगे बढ़े, आज का सवाल तो आप देख सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, आंसर अगर आपको मालूम है तो ज़रूर आंसर करें, नहीं तो क्लास के बाद I am pretty sure आप कर पाएंगे। चलिए तो दोस्तों न्यूज़ में क्या है, तो न्यूज़ में दोस्तों आप अगर देखें तो यह है कि भाई तालिबान ने सीज कर लिया है कुंडूज में एयरपोर्ट का। तो एक एयरपोर्ट थी जो कि तालिबान के कंट्रोल में अब आ चुकी है, और साथ ही साथ ये जो हेलीकॉप्टर है कुछ ऐसा ही Mi24 attack helicopter India ने अफगानिस्तान को डोनेट किया था, कहा था कि भाई लो तालिबान से लड़ना, और ये हेलीकॉप्टर अब वापस तालिबान ने ही उल्टा कंट्रोल कर लिया है, तालिबान ने ले लिया है। तो अब तालिबान के पास ये हेलीकॉप्टर उसके हाथ में जा चुका है। तो दोस्तों इस गिफ्ट के बारे में जान लेते हैं। तो इंडिया ने चार Mi twenty four V attack choppers या हेलीकॉप्टर्स अफगानिस्तान एयरफोर्स को गिफ्ट किए थे, साथ में तीन चीता लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर भी गिफ्ट किया था। तो ये हेलीकॉप्टर्स अगर आप देखें तो as an agreement between Afghanistan and Belarus, Belarus manufacturer है जिसने ट्रांसफर किया था अफगानिस्तान को, बेलारूस के हेलीकॉप्टर से जहां से ये गए थे, लेकिन इसको फाइनेंस न्यू दिल्ली यानी इंडिया ने किया था। तो इंडिया के पैसों से ही अफगानिस्तान को ये हेलीकॉप्टर्स मिले थे, और इंडिया ने ही इस अटैक हेलीकॉप्टर को चलाने के लिए अफगान एयरफोर्स को जो ट्रेनिंग चाहिए वो ट्रेनिंग भी इंडिया ने ही दी थी। तो अब यही उनमें से एक, चार में से एक Mi twenty four V attack helicopter अब तालिबानियों के कंट्रोल में जा गिरा है। तो आइए इससे पहले आगे बढ़े, इस अटैक हेलीकॉप्टर के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों Mi twenty four attack, इसको ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर की तरह, लाइट ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर की तरह भी इस्तेमाल किया जाया जा सकता है। तो इसको मिल मॉस्को हेलीकॉप्टर प्लांट ने, जो कि रशियन हेलीकॉप्टर्स की सब्सिडरी है, उसने डेवलप किया था। तो सबसे पहले बार ये नाइनटीन सेवेंटीज़, लेट नाइनटीन सेवेंटीज़ में यूएसएसआर के अंदर सर्विस में आती है।
और हेलीकॉप्टर में अगर हम देखें तो वेपन यूनिट्स हैं इस प्रकार से, सिक्स सस्पेंशन वेपन यूनिट्स हैं। एंड हेलीकॉप्टर में याक बी फोर बैरल, यहाँ पर आप अगर देखें तो इस प्रकार से एक मशीन गन भी है जिसकी firing rate 4000 to 4500 rounds a minute की है। तो आप सोच सकते हैं ये कितना खतरनाक होती होगी, तालिबानियों पे कहर ढाया करती होगी जब इस्तेमाल में आती होगी, जो कि अब वापस अनफॉर्चुनेटली तालिबान के हाथ में जा चुकी है। इसके सिवा इसमें स्टुम एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल भी है एंड इसका भी इस्तेमाल इसमें किया जाया जा सकता है। और साथ ही साथ रॉकेट्स एंड ग्रेनेड लॉन्चर तो इस अटैक हेलीकॉप्टर में है ही। तो दोस्तों अनफॉर्चुनेटली यही अटैक हेलीकॉप्टर अब तालिबान के हाथ में आ चुकी है। तो इसका क्या मतलब होता है? तो दोस्तों अगर आप देखें तो अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस काफी टाइम से कह रहे थे कि उन्हें स्ट्रॉन्ग एयर सपोर्ट चाहिए। इंडिया से भी इनका कहना था कि हमें स्ट्रॉन्ग एयर सपोर्ट दें, रोबस्ट एयर सपोर्ट दें। यूएस से भी डिमांड थी कि एयर सपोर्ट बना रहे और साथ ही साथ डिमांड आ रही थी कि हमें कुछ अटैक हेलीकॉप्टर्स दें, हो सके तो हमें कुछ प्लेन्स दें जिसके थ्रू वो तालिबान पे बॉम्बिंग कर सकें। पर दोस्तों जब इनको दिया हुआ अटैक हेलीकॉप्टर अब तालिबानियों के कंट्रोल में आ जाएगा तो ये एक बहुत ही बैड न्यूज़ है इस वक्त, क्योंकि दोस्तों अब एक ट्रस्ट वाली बात हो जाएगी कि आप तो सिक्योर नहीं कर पाएंगे, तो कहीं ऐसा ना हो जाए हमारे हेलीकॉप्टर्स जिनसे लड़ने के लिए आपको दे रहे हैं उन्हीं के हाथ में चले जाएं। तो इसलिए ये काफ़ी बैड न्यूज़ है विद रिस्पेक्ट टू जो अफगानिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की अगर हम बात करें। तो दोस्तों तालिबान बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। ऑलरेडी ग्यारह प्रोविंशियल कैपिटल्स इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब की बात है, तब तक कंट्रोल में आ चुका है। एंड हर दूसरे दिन न्यूज़ में आ ही रहा है कि आज ये कैपिटल गायब, कल दूसरे कैपिटल पर कूच कर गए। तो बहुत तेज़ी से ये लोग आगे बढ़ रहे हैं। इनको रोकने के लिए इस वक्त क्या आवश्यक था? Air support, American air support और साथ साथ अफगान भी एयर सपोर्ट करें, अफगान फोर्सेस भी, सिक्योरिटी फोर्सेस भी एयर सपोर्ट करें। बिना एयर सपोर्ट के इनको रोक पाना बहुत मुश्किल था। तो इस वक्त ये हेलीकॉप्टर चली गई, ये थोड़ी मुश्किल का सबब बन चुका है। यूएस इंटेलिजेंस का रिपोर्ट भी है दोस्तों, नब्बे दिन में तालिबान अफगानिस्तान कैपिटल काबुल को कंट्रोल में ले लेगा। दोस्तों ये बहुत ही मुश्किल वाला वक्त है भारत के लिए भी, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो इसके रिपरकशंस इंडिया में भी होंगे। अगर कल को तालिबान अफगानिस्तान को कंट्रोल में ले लेता है तो ये तालिबान हमारे ठीक बगल के देश में एक इस प्रकार सा कट्टर सरकार आ जाएगी। तो इतनी ज़्यादा अगर वो कट्टर गवर्नमेंट रहेगी जो कि इस प्रकार के वर्जन ऑफ रिलीजियस टेक्स्ट को फॉलो करेगी, तो हमारे लिए भी बहुत मुश्किल हो सकता है। हो सकता है कि वहाँ से जो ये सारे फाइटर्स होंगे उन फाइटर्स को पाकिस्तान अब कश्मीर के तरफ पंप करवाए, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं एक बार अफगानिस्तान कंट्रोल में उन लोगों ने ले लिया तो। तो बहुत ज़रूरी है कि इसमें हमारा भी स्टेक हो कि कैसे अफगानिस्तान तालिबानियों के हाथ में ना जाए, हम भी कुछ करें। बट अगेन वो स्ट्रेटेजिक थिंकिंग होगी जो सोच के बताएंगे कैसे करना है, डायरेक्टली तो नहीं लेकिन हाँ किसी ना किसी तरीके से, क्योंकि आने वाले दिनों में समस्याएं और गंभीरता गंभीरता का विषय हमारे लिए भी ये बना हुआ है। आपको याद होगा जब आई सी एट वन फोर हाईजैकिंग हुई थी तो उस वक्त वो कंधार में ही लैंड करवाया गया था, अफगानिस्तान में ही लैंड करवाया गया था। तो क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान जो सरकार थी वो एक तरह का तरीके, तालिबान की जो सरकार थी उस वक्त वो पाकिस्तान की ही प्रॉक्सी थी, तो इस वजह से पाकिस्तान की प्रॉक्सी सरकार एक उस तरफ बॉर्डर में आ जाएगी, तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल का सबब होने वाला है। तो बहुत ज़रूरी है हम भी अपनी रणनीति इस हिसाब से बनाना शुरू कर दें। दोस्तों इससे पहले आगे बढ़े, आज का सवाल देख लेते हैं क्या जवाब है। तो विद रिस्पेक्ट टू अफगानिस्तान इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? स्टेटमेंट वन, भारत अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करता है। Statement two, Durand line India और अफगानिस्तान के थ्रू गुजरती है और दोनों तरफ पश्तून्स हैं जिनको ये सेपरेट करती है। तो बताइए इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? तो आप आंसर करें, पॉज कर सकते हैं, पॉज करके आंसर करें। तो I hope दोस्तों आप लोगों ने आंसर कर दिया है। तो आइए आंसर को देखते हैं। तो इंडिया अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करती है, बिल्कुल करती है, बिल्कुल करती है। ऑलरेडी पार्लियामेंट में एक बार हल्ला भी हो चुका है। तो ये वाला जो रीजन है दोस्तों, this is called as Wakhan corridor. तो याद रखिएगा इंडिया अफगानिस्तान बॉर्डर शेयर होता है यहां पर वखान कॉरिडोर पे। हालांकि अब पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के हाथ में वो जा चुका है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, लेकिन ये जो रीजन है इंडिया के साथ ऑन पेपर हमारा बॉर्डर बॉर्डर जरूर शेयर होता है विद वखान कॉरिडोर। ये आपको याद रखना है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर स्टेटमेंट आती है India shares boundary with Afghanistan, आप क्या करेंगे? यस यस, ये मत बोलिएगा कि नहीं साहब ये तो पीओके का है, अनलेस एंड अंटिल एक्सप्लिसिटली ना लिखा हो तब तक आप कहेंगे India shares border with Afghanistan. बाकी स्टेटमेंट टू देखें तो डुरंड लाइन, डुरंड लाइन दोस्तों पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में ये सेपरेटिंग लाइन है, इसी को दोस्तों कहते हैं डुरंड लाइन। तो यस, सेकेंड पार्ट इसकी सही थी, ये इसके दोनों तरफ अगर आप देखें तो पश्तून्स ही रहते हैं और पश्तून्स ही सेपरेट हो गए हैं इस डुरंड लाइन के द्वारा। तो इसीलिए यहाँ पे डिमांड भी है कि क्यों ना यहाँ पे एक पश्तूनिस्तान बना दिया जाए, पाकिस्तान को काट के तो एक पश्तूनिस्तान जैसा देश यहाँ पर बना दिया जाए, जो कि काफी टाइम से एक डिमांड भी है। तो याद रखिएगा। तो यस, डुरंड लाइन के दोनों तरफ पश्तून्स हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीचों बीच से गुजरती है।
तो दोस्तों जब भी Unacademy आए use the code KC10, क्योंकि सबको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography, optional को कवर करती है। Unacademy में दोस्तों हम 75 ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस मना रहे हैं और आपके साथ बहुत सारी चीजें हैं जो आपको सीखनी मिलेंगी। ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, रजिस्टर आप कर सकते हैं, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो 14 अगस्त को दोस्तों 12 बजे से दिन में consolidation of India as a nation, journey of Indian democracy, widening scope of fundamental rights, अलग अलग सेशंस रखे जा रहे हैं दोस्तों। 12 आइकनिक स्पीकर्स एंड एजुकेटर्स ये सारे सेशंस लेंगे, 12 टॉक्स एंड डिस्कशंस होंगे। फिर वैसे ही 15 अगस्त दोस्तों आप देखें तो सुबह 9 बजे से कुछ सोशल रिफॉर्मर्स की बात करेंगे, राजा राम मोहन रॉय जी, दादा भाई नौरोजी जी, बाल गंगाधर तिलक जी, टैगोर जी, और चलता जाएगा शाम के 8 बजे तक, जब तक वुमेन इन नेशनल मूवमेंट भी हम कवर ना कर ले। तो ये प्रीलिम्स मेंस दोनों एस्पेक्ट से बड़े मजेदार एंड इंपॉर्टेंट सेशन होंगे। तो Unacademy आए तो दोस्तों मेरी लिंक दी गई है, वहां पर मुझे फॉलो करें। Special क्लास में बहुत सारी नई फीचर्स ऐड किए हैं, बहुत सारी Special Classes हैं, इनको जरूर देखें और साथ साथ Unacademy Combat का हिस्सा बने। एंड हम इस वक्त बहुत जबरदस्त प्रोग्राम चला रहे हैं दोस्तों। एक साल की सब्सक्रिप्शन मेंस 2022 तक वैलिड है, 2 साल की सब्सक्रिप्शन मेंस 2023 तक वैलिड है। साथ साथ आपको जीएस ऑप्शनल कॉम्बो में जबरदस्त डिस्काउंट मिल रहा है। एक साल का जीएस ऑप्शनल की कॉस्ट है दोस्तों 49,679 रुपीज। एंड दोस्तों इसमें आपको, आपको बताना चाहूंगा मैं, आपको 21 ऑप्शनल टेस्ट सीरीज भी मिल रहे हैं, 16 सेक्शनल, 5 फुल लेंथ टेस्ट, 80 जीएस के टेस्ट सीरीज जिसमें 50 प्रीलिम्स के टेस्ट, 30 मेंस के टेस्ट, इन सब की कीमत 45,000 रुपीज है दोस्तों। ये आपको फ्री मिल रही है अगर आप इस वक्त Unacademy सब्सक्रिप्शन ले लें 18 अगस्त तक ही। इसके बाद दोस्तों प्राइस भी हाइक हो जाएगी। इसके सिवा CSE अश्योर है, जिसके तहत अगर आप Unacademy की 2 साल की सब्सक्रिप्शन लें और उसके बाद आपका एग्जाम क्लियर नहीं होता तो आपको 1 साल का एक्सटेंशन भी मिलेगा। Unacademy नोट्स भी दोस्तों आपको मिल रहे हैं, तो उसका भी फायदा उठाएं। और टेस्ट सीरीज तो आपको दे ही रहे हैं। नए ऑप्शनल भी स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं प्राइस हाइक जल्दी होने वाली है। और साथ साथ दोस्तों आइकनिक में आप कोई भी आइकनिक ले लें किसी भी ड्यूरेशन की, उसमें बस आपको 2000 रुपए और देने हैं और साथ में आपको 27,500 रुपए का ऑप्शनल मिलेगा। आपको iconic GS plus optional subscription मिलेगा और साथ ही साथ दोस्तों आपको प्रीलिम्स, मेंस एंड ऑप्शनल तीनों की टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। तो ये बेनिफिट दोस्तों और कहीं नहीं है, बस यहीं पर है। तो जल्दी से जाएं Unacademy सब्सक्रिप्शन का फायदा उठाएं और UPSC CSE महा सब्सक्रिप्शन ऑफर है उसका भी फायदा उठाएं। लोन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं, लिंक अवेलेबल है। 2 साल की प्लस की कीमत है चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये, 2 साल की आइकनिक की एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये, एक साल की ऑप्शनल की चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये सब तब है जब आप KC10 कोड का इस्तेमाल करते हैं। UPSC Combat दोस्तों KC10 कोड का इस्तेमाल करें, 4 करोड़ से ज़्यादा प्राइजेज हैं। तमिल में नए बैचेस भी स्टार्ट हो चुके हैं, तो तमिल बैचेस का भी फायदा उठाएं। 18 अगस्त से नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों, इसका हिस्सा बने और फ्री टेस्ट सीरीज है, KC10 कोड का इस्तेमाल करें। Thank you so much for joining, have a great day.